हलो स्टुडेंट्स आफ क्लास सेवंथ मैं आईशा अपके सस्टी टीचर और आज का हमारा टॉपिक है मेटामार्फिक रॉक्स जिसे हिंदी में कायांतरित या रूपांतरित चटान भी कहा जाता है जो वर्ड है मेटामार्फोस इसका मतलब होता है रूप का बदलना अग्नियस एंड सेडिमेंटरी रॉक्स चेंज देयर फॉर्म अंडर वेरी हाई टंप्रिचर एंड प्रेशर इग्नियस रॉक्स अग्नियस एंड सेडिमेंटरी और साधी चटान जो होती है यह उच्छ तापमान और दाब में अपने रूप कायांतरित कर लेती हैं बदल देती हैं इस प्रकार से बदली हुई चटानों को मेटामार्फिक चटान के नाम से जाना जाता है मेटामार्फिक रॉक्स आर यूजली वेरी हार्ड यह रूपांतरित चटाने जो होती है यहें आमतर से बहुत कठोर होती है Some common examples of such rocks are marble formed from limestone, slate formed from shale and quartzite formed from sandstone कुछ इसके जो उदाहरण हैं रूपांतरित या कायंतरित चटान के जैसे marble जो की limestone से जब limestone अपना रूप बदलता है तो वो marble बन जाती है और slate जो की shale चटान जो होती है जब वो अपना रूप कायंतरित करती है तो slate चटान के रूप में बनती है और जो quartzite होती है ये sandstone से बनती है Rocks undergo a cycle of transformation, often called the rock cycle चटाने जो transformation की जो बदलने की प्रक्रिया से जो गुजरती है उन्हें अक्सर जो है Rock cycle कहा जाता है magma rising from depth below the earth surface produce igneous rocks जो magma होता है जो की प्रिथवी की गहराई से surface के नीचे से जो निकलता है वो हो igneous rock बनाता है The breaking down of different types of rocks produce sediments from which sedimentary rocks formed जो अलग अलग प्रकार की चटानों के टूटने से जो sediments produce होते हैं और फिर उनसे जो चटान बनती है वो sedimentary rock का निर्माल करती है एक्स्ट्रीव heat and pressure may cause igneous and sedimentary rocks to form metamorphic rocks अत्यधिक गर्मी और दबाओ के कारण igneous rock और sedimentary rocks जो होती है वो अपना रूप बदल कर metamorphic rock का रूप धारण कर लेती है When rocks are melted by heat, new magma is formed और जब बहुत अधिक गर्मी के कारण चटाने बिखल जाती है तो नया magma बनता है